हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है आप ही के अपने चैनल मनी गुरुजी पर। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ग्रैंड लीग टीम के बारे में, ग्रैंड लीग टीम कॉम्बिनेशन के बारे में। फ्रेंड्स अगर आप फैंटेसी में खेल रहे हो तो आपको किस तरह से ग्रैंड लीग टीम बनानी चाहिए, कौन से आपके कॉम्बिनेशन होने चाहिए, किससे आपको कैप्टन वाइस कैप्टन करना है। साथ ही साथ फ्रेंड्स आज जो बड़े बदलाव आपको देखने को मिलेंगे, क्या आज के मैच में हर्षल पटेल खेलेंगे या नहीं खेलेंगे, जोश ज़रूर खेलेंगे या नहीं खेलेंगे, कौन से मनी गुरुजी स्पेशल फैक्ट आपके लिए होने वाले, बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेगी। जैसे कि प्लेयर बैटल की मैं बात करूँ, स्कोरिंग पैटर्न की मैं बात करूँ, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना। उसके साथ साथ हम देखेंगे ग्रैंड लीग टीम के कॉम्बिनेशन, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। उससे पहले फ्रेंड्स एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से, अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो हमारा मनी टेलीग्राम जो है मनी गुरुजी के नाम से, लेकिन आपको सर्च करने पर नहीं मिलेगा। जो लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है उसी लिंक से आपको हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना है। टेलीग्राम पर रोजाना चल रहे हैं लगभग एक लाख रुपए तक के गिव अवे, तो बिल्कुल फ्री में खेलकर भी आप बहुत अच्छा वहाँ पर विन कर सकते हो। चलिए फ्रेंड्स सबसे पहले मैच डिटेल की बात कर ले। जैसा कि ये मुकाबला है Chennai super king versus royal challenger Bangalore के बीच में बारह अप्रैल यानी कि आज खेला जाएगा शाम को साढ़े सात बजे से D Y Patil sports stadium Mumbai के ग्राउंड पर मुकाबला होने वाला है। साथ ही साथ हम बात कर लेते हैं सबसे पहले मनी गुरुजी स्पेशल फैक्ट के बारे में। तो सबसे बड़ी जो न्यूज़ निकल कर आ रही है वो ये आ रही है, हर्षल पटेल इस मैच में नहीं खेलेंगे पर्सनल रीजन की वजह से। साथ ही साथ हम बात कर ले जोश हेजलवुड की जो अवेलेबल है इस मैच में, तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि डेविड विली की जगह जोश हेजलवुड इस मैच में आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। तो ये जो बड़े बदलाव है आज आपको देखने को मिल सकते हैं। फिर टीम परफॉर्मेंस की मैं बात करूँ तो सीएसके टीम की बात करूँ तो चार मुकाबले इस सीजन में खेले हैं, चारों के चारों मुकाबले इन्होंने हारे हैं। वहीं पर आरसीबी टीम से मैं बात करूँ तो चार मुकाबले इन्होंने खेले हैं, तीन जीते हैं और एक मुकाबला ये हारे हैं। तो ये तो हुई टीम परफॉर्मेंस की बात। अगर मैं हेड टू हेड मुकाबलों की बात करूँ तो आप देखोगे दोनों ही टीमों के बीच में अभी तक जो मुकाबले खेले गए हैं सत्ताईस मुकाबले हुए हैं, उसमें सीएसके की टीम ने अठारह मुकाबले जीते, आरसीबी की टीम ने नौ मुकाबले अपने नाम किए। फिर हम बात करें यहाँ से ऋतुराज गायकवाड़ की, तो भैया मैं प्लेयर परफॉर्मेंस यहाँ पर बताने वाला हूँ। जैसा कि आप देख सकते हो जब भी खेलते हैं आरसीबी के सामने तीन मुकाबलों में 136 रन बनाए हैं, वो भी अड़सठ की एवरेज से। तो friends grand league team combination आप बना रहे हो तो सबसे अच्छी पिक आपके लिए आज के मैच में ग्रैंड लीग पिक बन सकते हैं, वो बन सकते हैं ऋतुराज गायकवाड़। अभी तक आरसीबी के सामने ओनली दो बार आउट किए, वो भी युजवेंद्र चहल ने आउट किया था, लेकिन युजवेंद्र चहल इस टीम का हिस्सा नहीं है। फिर हम बात कर लेते हैं यहाँ से ग्लेन मैक्सवेल की, तो भैया ये भी अभी रिसेंटली मैचों में ज़्यादा गेंदबाजी नहीं कर रहे, फिर भी हम रिकॉर्ड देख लेते हैं। सीएसके के सामने नौ मैचों में दो सौ उनसाठ रन बनाकर आ रहे हैं, बत्तीस के एवरेज से और तीन विकेट भी ये निकाल चुके। अब फ्रेंड ये जो इन्फॉर्मेशन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए हो सकती है। जैसा कि आप देखोगे Faf du Plessis, Virat Kohli, Glenn Maxwell और दिनेश कार्तिक टॉप फाइव में से टॉप फोर जो है वो राइट हैंड है। तो सामने रविंद्र जडेजा होंगे left arm off spin off spinner arm spinner. तो कहने का मतलब ये है कि भैया रविंद्र जडेजा आज के मैच में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, तो अपनी टीम में जरूर से इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन बना दीजिएगा। फिर हम बात करें रविंद्र जडेजा की, अगर प्लेयर परफॉर्मेंस की बात करें तो आप देखोगे आरसीबी टीम के सामने सोलह मुकाबले खेले हैं, एक रन बनाए हैं 26 की एवरेज से और 15 विकेट निकाल चुके। तो ग्रैंड लीग में भैया इनसे अच्छा कैप्टन वाइस कैप्टन तो हो नहीं सकता, तो ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन इन्हें जरूर बना दीजिएगा। फिर हम बात कर लेते हैं विराट कोहली की। विराट कोहली जब भी खेलते हैं सीएसके के सामने अट्ठाईस मुकाबलों में नौ सौ बासठ रन बनाए हैं, वो भी चालीस की एवरेज से। वहीं पर ड्वाइन ब्रावो ने सोलह मैचों में सोलह विकेट निकाले हैं आरसीबी के सामने। अब फ्रेंड्स एक और जो बड़ी न्यूज़ है वो ये है कि आप देख सकते हो in the team of CSK Moeen Ali, Ravindra Jadeja, Shivam Dube, मतलब टॉप छः में से टॉप थ्री जो है लेफ्ट हैंड बल्लेबाजी, इनके सामने राइट आर्म ऑफ स्पिनर होंगे वो होंगे मैक्सवेल। तो भैया मैक्सवेल रिसेंटली मैचों में गेंदबाजी नहीं करे, लेकिन इस मैच में कर सकते हैं, काफ़ी लोग आज अवॉइड कर कर चलेंगे लास्ट के मुकाबलों को देखते हुए। अगर ये गेंदबाजी करते हैं तो ग्रैंड लीग पिक आपके लिए बन सकते हैं। फिर हम बात करें थोड़े से रिस्की प्लेयर के बारे में जो कि हमें ग्रैंड लीग में लेकर चलने ही पड़ते हैं। उनका सबसे पहला नाम आता है अंबाती रायडू का। अंबाती रायडू ने आठ मुकाबलों में दो सौ अट्ठानवे रन बनाए हैं सैंतीस के एवरेज से आरसीबी के सामने। वहीं पर एम एस धोनी बहुत ज़्यादा कमाल का खेले हैं, अगर आप देखोगे सत्ताईस मुकाबलों में सात सौ अड़तालीस रन इकतालीस की एवरेज है आरसीबी के सामने। और लास्ट के तेरह मुकाबले देखोगे तो काफ़ी कमाल किया इन्होंने, इस बात को भी आपको ध्यान में रखकर चलना है। फिर हम बात करें पिच रिपोर्ट के बारे में, तो भैया पिच रिपोर्ट आप आईपीएल के इस सीजन के हिसाब से अगर आप देखो तो जो रन बने हैं इस ग्राउंड पर दो सौ पाँच, दो सौ आठ, एक सौ अट्ठाईस, एक सौ बत्तीस, एक सौ तिरानवे, एक सौ सत्तर। फिर आप देखोगे एक सौ उनसत्तर, एक सौ सत्तावन, एक सौ उनपचास, एक सौ पचपन, एक सौ चौपन, एक सौ पचास, पचपन। तो कहने का मतलब इस ग्राउंड पे जो रन अभी तक बने हैं, मोस्टली जो रन बने हैं वो बने हैं एक सौ पचास के करीब। तो मान के चलेंगे एक न्यूट्रल विकेट एक सौ पचास से एक सौ सत्तर के बीच में आपको स्कोर देखने को मिल सकता है। आप रिकॉर्ड देखोगे तो रिकॉर्ड के आधार पर भी यही बोलता है, टोटल तेरह मुकाबले इस ग्राउंड पर हुए हैं, उसमें से तीन मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं, दस मुकाबले बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते। हाईएस्ट दो सौ आठ का रहा है, लोवेस्ट एक सौ बारह रन का रहा है। अब आप स्कोरिंग पैटर्न देखोगे, स्कोरिंग पैटर्न में थोड़े से जो स्कोर है वो इस आईपीएल सीजन से पहले के, तो वो आप देखोगे डेढ़ सौ से कम बने हैं छः बार। अब इस सीजन में जो रन बन रहे हैं वो बन रहे हैं मोस्टली एक सौ पचास से एक सौ उनसत्तर के बीच में, जो बने हैं चार बार, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में एक बार और एक सौ नब्बे से ऊपर बने हैं यहाँ पर दो बार। तो मैं जो मान के चल रहा हूँ वो इस रेंज में रन मान के चल रहा हूँ कि एक सौ पचास से एक सौ सत्तर के बीच में हमें स्कोर देखने को मिल सकता है। बात कर ले दोनों ही टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, उसके बाद मैं आपको बताने वाला हूं ग्रैंड लीग टीम के कॉम्बिनेशन। सबसे पहले बात करते हैं सीएसके टीम से। ऋतुराज गायकवाड़ के साथ में रॉबिन उथप्पा आपको एज ए ओपनर खेलते हुए नजर आ सकते हैं। फिर मोइन अली है, अंबाती रायडू, रविंद्र जडेजा, फिर आप देखोगे Shivam Dube, M S Dhoni, Dwayne Bravo, Dwaine Pretorius या तीक्षणा, दोनों में से कोई एक खेल सकता है। फिर क्रिस जॉर्डन और मुकेश चौधरी। तो कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिल सकती है सीएसके की टीम। अगर लास्ट मैच की गेंदबाजी की बात करूं, मुकेश चौधरी को आज बहुत कम लोग लेकर चलेंगे, ग्रैंड लीग पिक बन सकते हैं, बहुत अच्छी गेंदबाजी की थी, ती, चार ओवर में तीस रन देकर एक विकेट लिया था। फिर आप देखोगे महेश तीक्षणा, विकेट हालांकि इन्हें नहीं मिला था, लेकिन टी ट्वेंटी के हिसाब से अच्छी गेंदबाजी थी, चार ओवर में इकतीस रन दिए थे।
जॉर्डन ने, क्रिस जॉर्डन की बात करूँ, तीन ओवर में चौंतीस रन दिए थे। फिर वहीं पर रविंद्र जडेजा बहुत अच्छी गेंदबाजी की, तीन ओवर में इक्कीस रन, विकेट कोई नहीं मिला। और मोइन अली एक ओवर में दस रन, वहीं पर ड्वाइन ब्रावो ने लगभग तीन ओवर किए, उनतीस रन देकर एक विकेट चटकाया था। रॉयल चैलेंजर बैंगलोर टीम से मैं बात करूँ तो रॉयल चैलेंजर बैंगलोर टीम से आप देखोगे फैफ डुप्लेसी के साथ में अनुज रावत आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। अनुज रावत ने अभी तक अच्छा काम किया है टी ट्वेंटी के नजरिए से, हालांकि एक ही मैच में जीरो पर आउट हुआ, उससे पहले इक्कीस, छब्बीस और छियासठ रन की पारी खेली थी। फिर विराट कोहली की बात करूँ तो दो बार अच्छे रन बनाए हैं इस सीजन में, इकतालीस और अड़तालीस, बाकी दो बार कुछ खास काम कर नहीं पाए। फिर ग्लेन मैक्सवेल स्टार्टिंग के मैच में नहीं खेले थे, लास्ट मुकाबले में आठ रन। फिर आप देखोगे दिनेश कार्तिक, हालांकि काम बहुत अच्छा कर रहे हैं अपनी टीम के लिए दिनेश कार्तिक। फिर शाहबाज अहमद है, वानिंदु हसरंगा, जोश हेजलवुड या डेविड विली, दोनों में से कोई एक खेल सकता है। मुझे लग रहा है अगर जोश हेजलवुड टॉस तक पूरी तरह से फिट होते हैं, मतलब मतलब अवेलेबल है सिलेक्शन के लिए, तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि हेजलवुड इस मैच में खेल सकते हैं। फिर सिद्धार्थ कौल जो कि हर्षल पटेल की जगह आज के मैच में खेल सकते हैं। फिर मोहम्मद सिराज और आकाशदीप सिंह, तो कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिल सकती है आरसीबी टीम की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। लास्ट मैच की मैं गेंदबाजी की बात करूँ तो डेविड विली ने ओनली दो ओवर गेंदबाजी की थी, कोई विकेट नहीं। सिराज ने चार ओवर में इक्यावन रन दिए थे। वानिंदु हसरंगा ने चार ओवर अट्ठाईस रन देकर दो विकेट। आकाशदीप सिंह ने चार आकाशदीप ने चार ओवर में एक मेडन बीस रन एक विकेट। हर्षल पटेल चार ओवर तेईस रन दो विकेट। वहीं पर शाहबाज अहमद ने दो ओवर में उन्नीस रन दिए थे। तो ये तो हुई थी कुछ गेंदबाजी। अब फ्रेंड्स जैसा कि प्लेयर बैटल की मैं बात करूँ तो ये ऑलरेडी मैंने आपको अपने जो स्मॉल लीग वाला वीडियो है मनी गुरुजी ऑफिशियल चैनल पर आया उसमें बता दिए, तो वहाँ पर जाकर आप ये देख सकते हो। हम बात करेंगे अब directly grand league team combination के बारे में। तो दोस्तों आज मैं जो ग्रैंड लीग टीम के कॉम्बिनेशन आपको बताने वाला हूँ वो बताने वाला हूँ फैन टू प्ले ऐप पर। आप ऐप पर अगर आपने अभी तक फैन टू प्ले ऐप को डाउनलोड नहीं किया, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर डाउनलोड कीजिए, क्योंकि यहाँ पर चल रहा है इस मैच में बीस हज़ार रुपये का गिव अवे। जैसे ही आप इस ऐप को डाउनलोड करोगे आपको शो हो जाएगा बीस हज़ार रुपये का गिव अवे, बिल्कुल फ्री में खेलकर आप बहुत अच्छा विन कर सकते हो। हंड्रेड परसेंट बोनस लीग भी यहाँ पर चलती रहती है। कहने का मतलब जब भी आप जैसे आप डाउनलोड करोगे जो बोनस वगैरह मिलता है उससे भी आप खेल सकते हो। ग्रैंड लीग में पच्चीस परसेंट तक आप बोनस यहाँ पर यूज़ कर सकते हो और बहुत अच्छे कॉन्टेस्ट भी यहाँ पर है, कॉम्पिटिशन भी कम है, तो जरूर से डाउनलोड कीजिएगा। लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और टेलीग्राम भी उसी लिंक वहीं पर आपको लिंक मिलेगी टेलीग्राम के डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहीं से आपको हमें टेलीग्राम पर भी फॉलो करना है। अब फ्रेंड्स जो पांच कॉम्बिनेशन मैंने बताया बता रहा हूँ मैं यहाँ पर, इन पांच कॉम्बिनेशन से आप बीस टीम भी बना सकते हो। टीम आपकी एक, जैसा कि जो टीम वन है एक टीम से आपको चार पांच टीमें बनानी है, only captain vice captain change करके। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात कर लेते हैं टीम वन के बारे में। तो फ्रेंड्स मेरी जो टीम वन रहेगी कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। अब फ्रेंड्स यहाँ पर विकेट कीपर सेक्शन में हालांकि एम एस धोनी का बल्लेबाजी क्रम मुझे थोड़ा सा, हालांकि आरसीबी के सामने एम एस धोनी का जो बल्लेबाजी क्रम है बहुत ज़्यादा कमाल, मतलब सॉरी जो एवरेज है बहुत ज़्यादा अच्छा है, लेकिन जो बल्लेबाजी क्रम है एम एस धोनी का वो बहुत ज़्यादा नीचे रहता है, तो इसलिए मैं एम एस जो एम एस धोनी को अपनी टीम में नहीं ले रहा हूँ। बाकी आपकी चॉइस है, आप चाहें तो ले सकते हो। हालांकि अनुज रावत ओपनिंग करते हैं, अनुज रावत को अपनी टीम में ले सकते हो। मैंने यहाँ पर जो विकेट कीपर सेक्शन में दिनेश कार्तिक देख रखे हैं, दिनेश कार्तिक को मैंने लिया है।
रॉबिन उथप्पा, ऋतुराज गायकवाड़, अंबाती रायडू तीनों ही मेन बल्लेबाज लिए मैंने सीएसके के। फैफ डुप्लेसी, विराट कोहली को मैंने लिया है। फिर यहाँ से वनिंदु हसरंगा, जोश हेजलवुड अगर आज के मैच में खेलते हैं तो जोश हेजलवुड अगर नहीं खेलेंगे तो यहाँ पर हम चेंज कर देंगे। फिर रविंद्र जडेजा, क्रिस जॉर्डन और ड्वाइन ब्रावो मेरी टीम में आ जाते हैं। तो टीम वन जो है मेरी कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिल सकती है। अब फ्रेंड्स इसमें आपको क्या करना है, आपको टीम सेम रखनी है। आप इसी इसी टीम से चार पाँच टीमें बना सकते हो। कैसे बना सकते हो, जैसे कि इस टीम में मैंने वनिंदु हसरंगा और विराट कोहली को कैप्टन वाइस कैप्टन किया है। दूसरी टीम में आप क्या कर सकते हो, दूसरी टीम में आप फैफ डुप्लेसी और जोश हेजलवुड अगर खेलते हो तो जोश हेजलवुड को आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। तीसरी टीम में रविंद्र जडेजा, ड्वाइन ब्रावो को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। ओनली आपको कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज करने हैं। तो मेरी जो पहली टीम है कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिल सकती है। सेकंड टीम की अगर मैं बात करूँ तो टीम टू आप देखोगे, टीम टू थोड़ी सी हटके आपको देखने को मिलेगी। इसमें मैंने ग्लेन मैक्सवेल भी लिया है, यहाँ पर मोइन अली भी मेरी टीम में आ जाते हैं। फिर रविंद्र जडेजा, वनिंदु हसरंगा चारों ही मेन ऑलराउंडर मेरी टीम में आ गए। विराट कोहली, फैफ डुप्लेसी, दिनेश कार्तिक और रॉबिन उथप्पा को मैंने लिया है। ड्वाइन ब्रावो, क्रिस जॉर्डन और जोश हेजलवुड, हालांकि ये नहीं खेलेंगे तो चेंज कर देंगे, हाई चांस है इनके खेलने के। तो सेकंड जो मेरी टीम है कुछ कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिल सकती है। इसमें भी आपको only captain vice captain change करने, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया, कैप्टन वाइस कैप्टन आपको रोटेट करने हैं। वनिंदु हसरंगा, जोश हेजलवुड भी हो गए, वनिंदु हसरंगा, ग्लेन मैक्सवेल भी हो गए। इस तरह से आप कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज कर सकते हो। तीसरी टीम की मैं बात करूँ तो जो मेरी तीसरी टीम होगी वो कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। हालांकि फ्रेंड्स आपको जो मेन टीम स्मॉल लीग की जो टीम मिलती है वो टेलीग्राम पर मिलती है। टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, और जो बैकअप टीम में देता हूँ वो भी मैं आपको टेलीग्राम पर, मेरी जो विनिंग थी कल की वो भी मैंने आपको शेयर कर दी है टेलीग्राम पर, तो टेलीग्राम पर जाकर जरूर से आप देख लीजिएगा। अब फ्रेंड्स बात कर लेते हैं Faf du Plessis, Virat Kohli, Dinesh Karthik तीनों मेन टीम में आ गए। वहीं पर Wanindu Hasaranga, Robin Uthappa, Ravindra Jadeja, Moeen Ali, Mohammed Siraj, Chris Jordan, Josh Hazlewood और ड्वाइन ब्रावो। तो, तो तीसरा कॉम्बिनेशन है मेरा कुछ इस प्रकार बन जाता है। फोर्थ और फिफ्थ कॉम्बिनेशन थोड़ा सा हटके आपको देखने को मिलेगा। फोर्थ कॉम्बिनेशन की अगर मैं बात करूं तो इसमें आप देखोगे कि मैंने महेश तीक्षणा को लिया है, Dwayne Bravo, Chris Jordan, Glenn Maxwell, Moeen Ali, Wanindu Hasaranga, Ambati Rayudu, Ruturaj Gaikwad, Robin Uthappa, Faf du Plessis और अनुज रावत। इस टीम में क्या किया है मैंने, इस टीम में काफ़ी लोग अनुज रावत को नहीं लेकर चलेंगे, काफ़ी लोग महेश तीक्षणा को नहीं लेंगे, काफ़ी लोग अंबाती रायडू को नहीं लेंगे और काफ़ी लोग तो ऋतुराज गायकवाड़ को भी नहीं लेंगे। लेकिन ये टॉप ऑर्डर अगर चल गया ना तो बहुत अच्छा आपको विन करवा सकता है। बाकी महेश तीक्षणा बहुत अच्छा बॉलर है, आप सभी जानते हो, कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहते हैं हमेशा से ही, लेकिन पहले मैच में कुछ खास किया नहीं तो आज इस मैच में लोग अवॉइड करने वाले हैं, तो जरूर से अपनी टीम में लेकर चलिएगा। फिफ्थ कॉम्बिनेशन की मैं बात कर लूँ तो मेरा जो फिफ्थ कॉम्बिनेशन बनेगा ग्रैंड लीग में कुछ इस प्रकार बनेगा। इसमें मैंने क्या किया, इसमें मैंने रविंद्र जडेजा, महेश तीक्षणा, मुकेश चौधरी को लिया है। अब ये जो दो प्लेयर है वे विकेट बहुत अच्छा निकालते हैं, लेकिन लोग लेकर नहीं चल रहे इन्हें। साथ ही साथ हेजलवुड आज के मैच में खेल सकते हैं। फिर मोहम्मद सिराज आ गए, मोहम्मद सिराज को भी आप बहुत लोग अवॉइड करने वाले। फिर ग्लेन मैक्सवेल, वनिंदु हसरंगा और शिवम दुबे। शिवम दुबे फ्रेंड्स गेंदबाजी भी कर सकते हैं, आप सभी जानते हो, कभी भी इनसे गेंदबाजी करवाई जा सकती है। लोग देख रहे हैं लेकिन इन्हें नहीं लेंगे, बल्लेबाजी से तो कंट्रीब्यूट करते हैं लेकिन कभी भी ये गेंदबाजी कर सकते हैं। फिर फैफ डुप्लेसी, विराट कोहली और अनुज रावत। तो फिफ्थ मेरा कॉम्बिनेशन कुछ इस प्रकार बन जाता है। बाकी जो मेरी स्मॉल लीग की टीम होगी वो तो आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। और fan to play app download नहीं किया तो जरूर कीजिए, बहुत अच्छा ऐप है, इसकी भी लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you very much.